हेलो दोस्तो नमस्कार श्वागत आप सभी का बस तराडियल ब्लोग पे दोस्तो आज हम आपको ले के चलेंगे नारायनपूर सो दोस्तो हम अभी निकल पड़े है कोड़ा गाउं से नारायनपूर रोड में सो दोस्तो यहां से 49 किलो मीटर है सो दोस्तो नाराणपूर बस इस्टेंड में बस आईती एक 45 को हम निकल पड़ें यहां से दो 30 को सो दोस्तो आपको मैं कुछ बस के अंदर का सेन दिखाता हूं देख सकते हो कितना खचाकच बरी हुई है सो दोस्तो यहां पर बस जो है के भी भी खाली नहीं जाती का आपी ज्यादा बिल्ड रहती है रोट को दिखके दोस्तो मुझे तो उल्ली उल्ली वा लगाना याद आ रही है आपको ऐसे सपर के द्वारन के सगाना पसंद आती है बताईएगा सो दोस्तो आपको यहां से लेप्ट साइड टर्न करना यहां से आपका नाराण पूर जाननी के लिए रोट स्थुरू होता है तो चलिए सपर करते हैं पुलिया तो गायस कापी चमकरी है और साइब में इसकुल बच्चे इसकुल से घर के और जा रहे हैं नाराण पूर जाने के लिए आपको कोंडा गाउं बस्तर जगदलपूर रायपूर से बस मिल जाएगी कर्वी में से इठी क्या वाद क्या वाद ऐसे तो दोस्तो रोड बहुत जादा खाली है आसपास कोई नजर नहीं आ रहा है सिवाए पाइक वाले एंसाइक वाले की सिवा फिर भी इन प्रकृतिकों को 20 से घने घने वादियों से हम गुजर रहे हैं नाराणपूर पहाज गया हूँ याली बस में अभी उतरा हूँ अधर एक बस लगी हूँ यह जो जाती है दोस्तो जहां भी जाती है नाराणपूर का बस इस्टेंड देख लो यार काभी सारे दुकान से और चुप ठेला है ट्रेडिशनल प्रतिक चाले देख रहे हूँ चुपाला दुकान है दोस्तो यही पर लगी हूँ यह राइट साइड में आज की वीडियो में बस इतना ही दोस्तों मिलता रहें कि तुसने अमेजिंग जगा एक्स्प्लोर करने लिए तब ढगासते रहूं दोस्तों आते र झाले वीडियो में दोस्तों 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 में दोस्तो